Welcome friends, my foundation classes में आपका स्वागत है। ये है आपका एनी टाइम क्लासरूम। अगर आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बगल में एक बेल आइकॉन है, उसे ज़रूर दबाइए ताकि हमारा सारा वीडियो आप तक बिना किसी रुकावट का पहुंच जाए। Thank you so much for being a part of my foundation classes.
Hello friends, तो ये चल रहा है हमारा रेलवे के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का सीरीज, जिसमें हमारा बहुत सारा वीडियोस हो चुका है। अगर आपने इनसे पहले का वीडियोस नहीं देखा है तो आप जाओ प्लेलिस्ट से निकाल के उनको देखो। और इस सीरीज में 700 प्लस क्वेश्चंस आने वाले हैं जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन।
लॉ ऑफ फ्लोटिंग सिद्धांत, लॉ ऑफ फ्लोटिंग सिद्धांत की खोज किसने की, यानी जो तैरने का नियम है वह किसने दिया, तो वह दिया था आर्किमिडीज ने। आर्किमिडीज के अनुसार ही कोई भी चीज किसी भी लिक्विड में तैर सकता है, तो उन्होंने दिया था। निम्नलिखित में से असत्य को चुने, यानी कि जो भी आपको कंडीशंस दिए हुए हैं उसमें से गलत कौन सा है, तो उसमें गलत है बेल वातावरणीय दबाव मापने की इकाई है। बेल किसका यूनिट है, डेसिबल। आपको पता है ना डेसिबल किसका है, डेसिबल साउंड का है, साउंड का ही सॉरी डेसिबल का ही बड़ा रूप है बेल, तो ये गलत है, ये दबाव मापने का इकाई नहीं है, ये है आपका साउंड का। हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी नापने का इकाई है, बिल्कुल सही है। केल्विन तापक्रम का इकाई है, बिल्कुल सही है। ओम विद्युत प्रतिरोध का इकाई है, तो बिल्कुल सही है। ये तीनों स्टेटमेंट सही है। हाइग्रोमीटर किसे मापने के लिए प्रयोग में लाया जाता है, तो हाइग्रोमीटर अभी अभी हम लोगों ने ऊपर भी देखा था। हाइग्रोमीटर किसको मापने के लिए यूज करते हैं, तो वायुमंडल में व्याप्त आर्द्रता, आर्द्रता यानी ह्यूमिडिटी को मापने के लिए हाइग्रोमीटर यूज करते हैं। एक जहाज एक नदी से समुद्र में पहुंचता है, तब वह उसको क्या, उसमें क्या अंतर क्या आता है, तो जब एक जहाज नदी से समुद्र में जाती है तो वह ऊपर की ओर उठता है, ठीक है। अब आपको यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट समझना है। अब देखो नदी का पानी ये फ्रेश वाटर है, समुद्र का पानी ये सलाइन वाटर है। अब इसका डेंसिटी और इसका डेंसिटी दोनों अलग-अलग है, इसका डेंसिटी ज़्यादा है, जिसके कारण जैसे ही नदी से समुद्र में कोई भी जहाज जाएगा तो वह ऊपर की ओर उठा हुआ फील करेगा, ऊपर की ओर उठ जाएगा, ठीक है। जब कोई हवा बुलबुला किसी झील की तलहटी से सतह पर आता है, यानी कोई हवा का बुलबुला है वह नीचे से ऊपर आ रहा है, यानी किसी झील के तलहटी से सतह पर आ रहा है, सरफेस पे आ जाता है, तो क्या होता है, तो यह आकार में बड़ा हो जाता है, यानी अंदर में अगर वह छोटा था तो ऊपर आके यह बड़ा हो जाएगा। तो क्या बोला जा रहा है, बोला जा रहा है कोई हवा का बुलबुला है वह तलहटी से सतह तक आता है, तो क्या उसमें चेंजेस आएंगे, तो वह बड़ा हो जाएगा, नीचे जितना था उससे साइज उसका बढ़ जाएगा।
समान द्रव्यमान के दो ठोस जिनमें एक हवा में तथा दूसरा पानी में निम्नांकित चित्र द्वारा दर्शाए गए हैं, तो इनका प्रभाव क्या होगा। अब देखो ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में क्या बोला जा रहा है कि दो ठोस है,
इसको एक को हवा में लटकाया गया है और दूसरे को पानी में लटकाया गया है। अब आपको ये बोला जा रहा है कि क्या इस पे क्या फ़र्क पड़ेगा। आप अगर ऑप्शन देखो तो ऑप्शन वेट पे डिपेंड कर रहा है, यानी आपको ये बताना है कि इसके वेट पे क्या फ़र्क पड़ेगा अगर इसको इस तरह से रखा जाए। तो देखो ऐसे क्वेश्चंस का अगर आपको कॉन्सेप्ट पता है तो आप बहुत ईजिली इसको समझ सकते हो, अगर नहीं पता है तो फिर आप फंस जाओगे। एक्चुअली में हवा में इसका वेट क्या होगा, नॉर्मली आप जानते हो वेट क्या होता है, एम इंटू जी, ठीक है, मास इंटू ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन, ये होता है वेट। यहाँ पे भी तो वही होगा एम इंटू जी। तो आपको लग रहा होगा दोनों के वेट पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, पर देखो फर्क पड़ेगा। अब इसका इतना सा पार्ट पानी में डूबा हुआ है। अब आपको पता है कि अगर कोई चीज़ पानी में डूबा हुआ हो तो उस पर एक फोर्स लगता है जिसको हम लोग बोलते हैं बायोन्ट फोर्स, ठीक है, बायोन्ट फोर्स, और हिंदी में बोलते हैं उत्प्लावन बल, बोलते हैं ना। अब देखो इतना सा पार्ट इसमें डूबा हुआ है, अब इतना ही फोर्स नीचे से लगा है, इसका मतलब क्या हुआ कि इस पूरे बॉडी का जब आप मास निकालोगे तो इसमें थोड़ा सा फोर्स ऊपर की ओर भी लगेगा, इसका मतलब इसका बॉडी का वेट जो है वो रिड्यूस हो जाएगा। क्यों? क्योंकि इसमें पूरा पूरा mg लग रहा है, लेकिन इसमें mg माइनस ये जितना सा पार्ट नीचे डूबा हुआ है, ये मान लो एम वन जी है इसका, ठीक है, तो इतना सा माइनस हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे बायोन्सी काम कर रहा है और बायोन्ट फोर्स लग रहा है। आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा है ना? क्यों? अंतर सिर्फ इतना ही हुआ कि इसमें किसी भी तरह का बायोन्सी, एक्चुअली में एयर में भी बायोन्ट फोर्स लगता है, लेकिन इतना मिनिमम होता है, इतना ज़्यादा कम होता है कि हम लोग उसको नेग्लेक्ट कर देते हैं, ना के बराबर होता है, इसलिए हम लोग बोलते हैं एयर में बायोन्ट फोर्स नहीं लगता है, ठीक है। तो हम लोग वही कॉन्सेप्ट, जनरल कॉन्सेप्ट मान के चलते हैं, यहाँ पे कोई बायोन्ट फोर्स काम नहीं कर रहा है, जिसके कारण से इसका वेट हो गया एम जी। लेकिन इस केस में इतना सा पार्ट में बायोन्ट फोर्स काम कर रहा है, यानी उत्प्लावन बल लग रहा है, जो लगता है अपोजिट डायरेक्शन में। वेट है नीचे के डायरेक्शन में और ये है ऊपर के डायरेक्शन में, इसका मतलब जितना ये लग रहा है टोटल वेट में उतना माइनस कर देंगे हम। टोटल वेट है मेरा एम जी, और मान लो बायोन्ट फोर्स कुछ भी है, एक्स ही है, तो माइनस एक्स, यानी एम जी से तो ये हमेशा छोटा हो गया। तो इन शॉर्ट अगर पूरे को हम लोग कंक्लूड करें तो ये समझ में आएगा कि इसका वेट इसके वेट से ज़्यादा होगा अगर दोनों का मास सेम है और ये एयर में लटका हुआ है और ये इतना सा पार्ट इसका पानी में है, ठीक है। तो आपका ऑप्शन जो होगा वो होगा ए, चित्र ए का भार चित्र दो के भार से अधिक होगा, ठीक है, इसका भार इससे अधिक होगा। क्यों होगा ये समझना जरूरी था, ठीक है। तो I hope कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा कि इसका वेट ज़्यादा क्यों होगा।
थर्मस फ्लास्क में रखा गर्म द्रव किस प्रक्रिया से सुरक्षित रहने के कारण गर्म बना रहता है? यानी आपने कोई भी आइटम को एक थर्मस में रखा है, कोई भी लिक्विड को, ठीक है, मिल्क, हॉट मिल्क हो आपका या हॉट वाटर हो, आपने एक थर्मस में रखा है। अब आपको पता है कि वो बहुत देर तक गर्म रहता है। एक्चुअली में क्यों,
किस प्रॉपर्टी से उसकी रक्षा होती है, किस प्रोसेस से उसकी रक्षा होती है जिसके कारण वह गर्म रहता है। तो आपको पता है कि हीट लॉस जो होता है वो तीन प्रोसेस से होता है। क्या क्या? कंडक्शन, कन्वेक्शन और रेडिएशन होता है ना। कंडक्शन, कन्वेक्शन, रेडिएशन, जिसको हिंदी में बोलते हैं कंडक्शन हो गया चालन, कन्वेक्शन हो गया संवहन और विकिरण हो गया रेडिएशन। कंडक्शन, कन्वेक्शन, रेडिएशन, ये तीन प्रोसेस है जिससे हीट ट्रांसफर होता है। अगर इस तीन प्रोसेस से किसी को प्रोटेक्ट कर लिया जाए तो वह कुछ टाइम तक गर्म बना रहेगा, ठीक है। यानी बिल्कुल से स्टॉप तो नहीं कर सकता, लेकिन मिनिमाइज कर देता है, जिसके कारण बहुत देर तक उसमें गर्मी बनी रहती है। तो आपका क्या हो जाएगा? उपर्युक्त तीनों, उपर्युक्त तीनों से इसको सुरक्षित करता है थर्मस। दी गई वायु के आयतन में जलवाष्प के मात्रा को क्या जाना जाता है? तो इसको जाना जाता है निरपेक्ष आर्द्रता। निरपेक्ष आर्द्रता क्या होता है? निरपेक्ष आर्द्रता होता है आपको एयर का एक वॉल्यूम दिया हुआ है, ये हमेशा क्यूबिक मीटर में दिया रहेगा और बोला जाएगा कि इसमें कितना जलवाष्प है। तो इस चीज को ही हम लोग बोलते हैं निरपेक्ष आर्द्रता यानी एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी, ठीक है। एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी क्या होता है कि एक यूनिट एयर में एक सॉरी एक यूनिट वॉल्यूम एयर के एक यूनिट वॉल्यूम में कितना ह्यूमिडिटी है, इसी को बोलते हैं हम लोग एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी या निरपेक्ष आर्द्रता। एक पात्र जिसमें पानी है एक बीम तुला पर साम्यता में है। जब कोई पात्र की तली और इसकी सतहों को बिना छुए पानी में उंगली डालता है तो पात्र जिस पर रखा गया है उस तुला का पैमान क्या होगा? देखो इतना बड़ा क्वेश्चन है, आपको ये बोला जा रहा है कि आपका एक फिजिकल स्केल है, ठीक है, तराजू, ठीक है। इस फिजिकल स्केल पे आपका पानी का एक बॉल रखा हुआ है, उसमें कुछ पानी है जो स्टेगनेंट है, यानी उसमें कोई हलचल नहीं मच रहा है, वह इक्विलिब्रियम पोजीशन में है, ठीक है। अब आपको ये बोला जा रहा है कि अगर आप बिना इस सरफेस को छुए, आपका जो बॉल है बिना उसको छुए या बिना इसके बेस को छुए आप पानी में अपना उंगली डालते हो तो क्या फर्क पड़ेगा उसके फिजिकल स्केल पे, क्या फर्क पड़ेगा? क्या यह झुक जाएगा, क्या ऊपर उठ जाएगा, क्या इस पे क्या फर्क पड़ेगा? तो इस पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ये स्थिर रहेगा, जैसे पहले था वैसे ही अभी भी रहेगा। अगर आपका उंगली उस बॉल के सरफेस पे टच कर जाता है तो फिर ये बढ़ जाएगा, ठीक है, तो फिर स्केल नीचे चला जाएगा और अब उसका वजन बढ़ जाएगा। लेकिन अगर सरफेस को टच नहीं करता है और सिर्फ आप पानी में अपना उंगली डुबाते हो तो फिर इसके वेट पे कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, तो फिजिकल स्केल पे भी कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। बर्फ के दो टुकड़ों को आपस में दबाने पर टुकड़े आपस में चिपक जाते हैं।
सबसे पहली बात, आपको क्वेश्चन में कभी-कभी ये चीज पूछ लिया जाता है कि अगर आप दो बर्फ के टुकड़े को आपस में दबाते हो तो क्या होता है, तो वह आपस में चिपक जाते हैं। तो एक क्वेश्चन आपका यहाँ से बन जाता है, ठीक है। अब वो देखते हैं जो इसमें पूछा गया है। तो क्या बोला जा रहा है कि आपस में जो चिपक जाते हैं उसका प्रॉपर्टी क्या है, किसके कारण वो आपस में चिपक जाते हैं। तो वो दाब अधिक होने से बर्फ का गलनांक घट जाता है, इसके कारण से वो आपस में चिपक जाते हैं। तो क्या होता है कि दाब बढ़ने से जब ये दो बर्फ का टुकड़ा इसको आप दोनों तरफ से प्रेस करते हो तो इसका दाब बढ़ जाता है, यानी प्रेशर बढ़ जाता है, जिसके कारण इसका गलनांक यानी मेल्टिंग पॉइंट कम हो जाता है, जिसके कारण ये आपस में चिपक जाते हैं। दृढ़ता गुणांक का मात्रक क्या है, यानी रिजिडिटी का, रिजिडिटी का यूनिट क्या होता है, तो रिजिडिटी का यूनिट होता है न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। दृढ़ता गुणांक का मात्रक क्या है, यह है न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। वर्षा की बूंद गोलाकार क्यों होती है, यानी आप देखते हो वर्षा का जो जैसे भी बूंद गिर रहा हो वो हमेशा जो स्फेरिकल शेप में होता है उसी में गिरता है, यानी गोलाकार में ही गिरता है। ऐसा क्यों होता है, तो ये क्वेश्चन को मैंने पहले भी डील किया है। ये इस, इसके पृष्ठ तनाव के कारण होता है। किसके कारण होता है, तो पृष्ठ तनाव के कारण। ब्लॉटिंग पेपर द्वारा स्याही के सोखने में शामिल है, यानी कौन सा प्रोसेस शामिल है, तो इससे पहले भी मैंने बताया था, कोई भी अगर प्रोसेस हो जिसमें सोखने वाला प्रॉपर्टी हो या ऊपर खींचने वाला प्रॉपर्टी हो, जैसे आपको तेल, आपको बोला जाता है दीपक में तेल बत्ती से जो ऊपर आता है वो किस प्रॉपर्टी के कारण, या जड़ में पानी ऊपर खींचता है वो किस प्रॉपर्टी के कारण, या ब्लॉटिंग पेपर पर स्याही सूख जाता है किसके कारण से, तो ये सब है केशिकीय अभिक्रिया परिघटना, यानी कैपिलरिटी प्रोसेस के कारण, यानी कैपिलरिटी के कारण, ठीक है। आपको बस एक कीवर्ड याद रखना है, कैपिलरिटी के कारण ये सब होता है बस। जब एक झील की सतह पर जल जमने जा रहा है तो इसके तल पर पानी का तापमान क्या होगा, यानी सरफेस पे अगर कोई भी आप झील में जाओ, लेक में जाओ, तो सरफेस पे अगर जम रहा है यानी वो फ्रीज हो रहा है, तो आपसे ये बोला जा रहा है कि उसके बॉटम पे टेम्परेचर का क्या हाल रहा होगा, ठीक है। तो जब सरफेस पे पानी जम रहा होगा तो उसके बॉटम पे जो टेम्परेचर होगा वो होगा चार डिग्री सेल्सियस। इसी कारण से देखते हो कि आप ऊपर का पानी तो जम जाता है लेकिन नीचे का पानी नहीं जमता है। नीचे के पानी का टेम्परेचर कितना रहता है, नीचे का पानी का टेम्परेचर रहता है चार डिग्री सेल्सियस। लोहा पारा में क्या होता है, डूबता है, तैरता है, क्या होता है, तो लोहा को जब आप पारा में डालते हो तो वह उस पर तैरता है, ठीक है, क्योंकि पारे का डेंसिटी इन सब की डेंसिटी से बहुत ज़्यादा है, जिसके कारण से लोहा भी उसमें आसानी से तैर सकता है। तो लोहा क्या होता है पारे में, लोहा पारे में तैरता है।
ठोस की शुद्धता किसके निर्धारण द्वारा प्राप्त की जाती है? यानी कोई ठोस कितना शुद्ध है, इसको हम लोग किस प्रोसेस के कारण प्राप्त कर सकते हैं? इसके गलनांक बिंदु के कारण। यानी कि अगर जो ओरिजिनल ठोस है उसका एक फिक्स स्पेसिफिक गलनांक यानी मेल्टिंग पॉइंट होगा, अगर उसमें से चेंजेस आते हैं इसका मतलब उसमें कुछ मिक्स्ड है, अगर नहीं आते हैं तो इसका मतलब उसका अगर स्पेसिफिक जो melting point, specific melting point था अगर उसी पे वो मेल्ट हो रहा है इसका मतलब वह प्योर है। ठीक है। तैराक को नदी के मुकाबले समुद्री पानी में तैरना आसान क्यों लगता है? अभी अभी मैंने बताया था, प्रॉपर्टी बस वही है, आपको क्वेश्चन अलग अलग डाल देता है, प्रॉपर्टी वही है। मैंने बताया था सलाइन, सलाइन वाटर, समुद्र में जो सैलिनिटी है वो बढ़ जाता है, जिसके कारण उसका डेंसिटी ज़्यादा हो जाता है, इसी कारण ये सारा खेल होता है। तो तैराक को नदी के मुकाबले समुद्र में तैरना आसान लगता है, क्यों? क्योंकि समुद्र के पानी का जो डेंसिटी है वो साधारण पानी से ज़्यादा होता है, यानी घनत्व साधारण पानी से ज़्यादा होता है, इसी कारण से उसमें आसानी से तैराक तैर सकता है। वायुमंडलीय दाब मापा जाता है, तो इससे पहले भी हम लोगों ने देखा था इस क्वेश्चन को, वायुमंडलीय दाब मापा जाता है बैरोमीटर से। निम्न में से कौन से वैज्ञानिक पानी की टब में नहाते समय अचानक यूरेका यूरेका चिल्लाते हुए बाहर निकले थे? तो इस स्टोरी से आप सब वाकिफ हो गए। ये कौन से साइंटिस्ट थे? ये थे आर्किमिडीज। सीमांत घर्षण निर्भर करता है, यानी सीमांत घर्षण किस पर निर्भर करता है? तो यह निर्भर करता है तल की प्रकृति और अभिलंब प्रतिक्रिया पर। यानी सीमांत घर्षण किस पर निर्भर करता है? तो यह तल की प्रकृति और अभिलंब प्रतिक्रिया पर निर्भर करती है। आणविक संगठन के द्वारा ऊष्मा का संप्रेषण क्या कहलाता है? यानी इस क्वेश्चन में आपको ये पूछा जा रहा है कि कोई भी चीज का, कोई भी लिक्विड में जो मॉलिक्यूलर मूवमेंट्स के द्वारा जो हीट ट्रांसफर होता है उसको क्या बोलते हैं? तो मॉलिक्यूलर मूवमेंट्स के द्वारा हीट ट्रांसफर को क्या कहते हैं? उसको कहते हैं कन्वेक्शन, यानी संवहन। ठीक है, संवहन प्रोसेस आपको हीट ट्रांसफर का तीन प्रोसेस पता है। तीन प्रोसेस कौन कौन सा होता है? कंडक्शन, कन्वेक्शन और रेडिएशन। ठीक है, कंडक्शन क्या हुआ? कंडक्शन हुआ अगर मटेरियल एक पार्टिकल दूसरे पार्टिकल तक मूव करके हीट ट्रांसफर करता है, तो जैसे आप लोहे का रॉड लेते हो, ठीक है, लोहे के रॉड में क्या है, ये एक पार्टिकल दूसरे पार्टिकल को हीट ट्रांसफर किया, फिर दूसरा तीसरे को किया। आप देखते हो यहाँ पहले गर्म होता है, धीरे धीरे यहाँ तक गर्मी पहुँचता है, इसको बोलते हैं कंडक्शन। कन्वेक्शन क्या हुआ? उसके मॉलिक्यूलर मूवमेंट के कारण, जैसे आपका जो फ्लूइड है उसमें जो हीट ट्रांसफर होता है वो होता है कन्वेक्शन। ठीक है, और रेडिएशन यानी विकिरण, इसमें क्या होता है? इसमें होता है with it does not require any medium, यानी इसको कोई मीडियम नहीं चाहिए। जैसे सनरेज, सनरेज आप तक पहुंचता है, इस बीच वाले मीडियम को ये कोई भी हीट नहीं करता है, इसमें कोई फर्क नहीं पड़ता है, डायरेक्ट आपका जो सनरेज है वो यहाँ जमीन पे पहुंचता है और यहाँ पे हीट ट्रांसफर करता है, इसको बोलते हैं रेडिएशन।
गैस को समतापीय रूप से फैलने देने पर क्या होता है? यानी अगर कांस्टेंट टेम्परेचर पे आप गैस को फैलने देते हो, यानी टेम्परेचर आपका कांस्टेंट है, ठीक है, और गैस फैल रहा है, तो उस वक्त क्या होगा? तो उस वक्त इसके द्वारा कार्य किया जाएगा, यानी गैस के द्वारा कार्य किया जाएगा। ऊनी कपड़े सूती वस्त्रों की अपेक्षा गर्म होते हैं, क्योंकि ऊनी कपड़ा हम लोग ठंडे में पहनते हैं तो वह गर्म होता है, उसमें उसका कारण क्या है? उसका कारण है ताप के अच्छे रोधक हैं वो, यानी हमारे बॉडी में जो गर्मी होता है उसको वो बाहर जाने नहीं देता है, ठीक है। ग्रीष्म काल में हमें सफेद वस्त्र धारण करने की सलाह दी जाती है, क्योंकि सफेद वस्त्र क्या करता है? सफेद वस्त्र ताप का कम अवशोषण करता है, यानी सफेद वस्त्र जो है, यानी व्हाइट क्लॉथ, ये अच्छा रिफ्लेक्टर है, जिसके कारण से मैक्सिमम जो हीट आते रहते हैं उसको ये रिफ्लेक्ट कर देता है और, और बहुत कम मात्रा में इसमें अब्जॉर्प्शन होता है हीट का, ठीक है। इसी कारण से हम लोग गर्मी में सफेद कपड़े पहनते हैं। शरीर के पसीना सबसे अधिक कब निकलता है? यानी आपके शरीर से पसीना सबसे अधिक कब निकलता है, किस कंडीशन में? तो जब तापक्रम अधिक और हवा आर्द्र हो। तो आपको पता है कि जब एटमॉस्फेयर का कंडीशन, जब ह्यूमिडिटी एटमॉस्फेयर में ज़्यादा हो जाता है, आप इसको बोलते हो उमस भरा मौसम, ठीक है। तो जब उमस ज़्यादा हो जाता है, यानी कि एयर कंटेंट में ह्यूमिडिटी का जो कंटेंट है वो ज़्यादा हो जाता है, यानी आपके आसपास जो हवा है उसमें ह्यूमिडिटी ज़्यादा हो जाता है, यानी आर्द्रता वो ज़्यादा हो जाता है, जिसके कारण से आपको उमस भरा मौसम लगता है और उस कंडीशन में सबसे ज़्यादा पसीना निकलेगा। जब धूप होता है ज़्यादा और हवा चल रहा है तो उस वक्त आपके लिए बहुत ज़्यादा पसीना निकलने का कोई कंडीशन नहीं बनता है। आप देखते हो उस वक्त पसीना नहीं निकलता है, उस वक्त तभी निकलेगा जब आप ज़्यादा धूप में जाते हो तो। लेकिन अगर आप घर के अंदर भी बैठे हो और मौसम उमस भरा है तो उस कंडीशन में आपके शरीर से बहुत ज़्यादा पसीना निकलता है। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा जब तापक्रम यानी टेम्परेचर भी ज़्यादा हो और ह्यूमिडिटी भी ज़्यादा हो, अगर ऐसा दोनों कंडीशन मिल जाता है तो उस कंडीशन में सबसे ज़्यादा पसीना निकलता है।
ओके फ्रेंड्स, आज के सेशन में बस इतना ही। और अगर पीडीएफ की बात करें तो पीडीएफ मैं अगले वीडियो से अवेलेबल करवा दूंगा। अभी तक जितने भी वीडियोस हुए हैं उन सब का पीडीएफ आपको अगले वीडियो में मिल जाएगा, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहाँ से डाउनलोड कर लोगे, ठीक है। और बहुत सारे स्टूडेंट्स बायो के और केमिस्ट्री के प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस का डिमांड कर रहे थे, और मैं भी चाहता हूँ कि मैं आपके लिए जो बेस्ट क्वेश्चंस हैं वो मैं लेके आऊँ प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस, लेकिन उसके लिए फ्रेंड्स आपको भी कुछ करना होगा। अब देखो, अगर मैं कुछ लेके आता हूँ तो मेरा भी इच्छा होता है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक वो पहुँचे, आप उसको मैक्सिमम लोगों तक शेयर करो। मैं भी, मुझे भी अच्छा लगता है अगर बहुत सारे लोग अगर उसको देखें तो, ठीक है।
और सिंपल सी बात है, अगर आप कुछ अगर करते हो और वो चीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचे और ज़्यादा से ज़्यादा लोग अगर उसका बेनिफिट ले रहे हैं, आपको अप्रिशिएट करें तो अच्छा लगता है। मुझे भी अच्छा लगता है अगर आप, अगर मैं कोई वीडियो डालूँ और आपको अच्छा लगता है तो अल्टीमेटली वो मुझे अच्छा लगता है, क्योंकि ये चीज़ आपके लिए मैं कर रहा हूँ। और देखो, ये आप जितने भी मेंबर्स अभी देख रहे हो, ये सब आप माई फाउंडेशन क्लासेस के मेंबर बन चुके हो, आप इसके एक फैमिली मेंबर हो, ठीक है। इसलिए इसको आगे बढ़ाना भी आपका फ़र्ज़ बनता है, ठीक है। और आपको अंदर में ये एक फीलिंग आना चाहिए कि आप जो देख रहे हो अगर वो अच्छा है, मैं कुछ भी ये डाल के नहीं बोलता हूँ कि आप इसको शेयर करो, ये वो सब मुझे नहीं आता, लेकिन हाँ अगर आपको अच्छा लगता है तो आप उसको फर्दर अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करो, जिसको ज़रूरत है उसको दो। ऐसा नहीं कि किसी को भी आप जिसको ज़रूरत नहीं है उसको भी आप दे रहे हो, क्योंकि वो अल्टीमेटली लेके बस मोबाइल में रखेगा, उसको कोई फ़ायदा है नहीं, ठीक है। तो जो नीडी है आप उन तक पहुंचाओ। देखो अकेले मैं ये कर नहीं सकता, इसके लिए तो आपको ये कुछ ना कुछ करना होगा। मैं जितना कर सकता हूँ मैं कर रहा हूँ और मैंने आप तक पहुँचाया, अब आप और लोगों तक पहुँचाओ ताकि उनको भी कुछ फ़ायदा हो सके। तो मेरा भी मेन फोकस है आपको बायो केमिस्ट्री अवेलेबल कराने का। इसके बाद मैं कंप्यूटर अवेलेबल कराऊंगा, क्योंकि कंप्यूटर से बहुत सारे एग्जाम्स अभी जो भी एग्जाम हुए हैं हाल फिलहाल में उसमें कंप्यूटर का वेटेज बढ़ रहा है, ठीक है। आपको अल्टीमेटली टेक्निकली वो आपको फिट देखना चाहता है, इसलिए कंप्यूटर में अच्छा अच्छा क्वेश्चन, मतलब वो जिसको आप लुल क्वेश्चन बोलते हो वैसा क्वेश्चन नहीं, क्वेश्चन का लेवल थोड़ा अच्छा होता है। इसलिए मैं चाहता हूँ कि मैं कुछ ऐसे क्वेश्चन अवेलेबल कराऊँ जो जनरली आप जानते नहीं हो, ठीक है, लेकिन एग्जाम में आते हैं, तो मैं उन सारे क्वेश्चंस को अवेलेबल कराने का सोच रहा हूँ। और कंप्यूटर का मैं तो एक पूरा सीरीज़ में चलाऊंगा जिसमें बेसिक से लेकर टफ लेवल तक का क्वेश्चंस मिलाऊंगा, क्योंकि कंप्यूटर थोड़ा सा एक ऐसा सब्जेक्ट है जो अगर कोई गांव में रह रहा है, कहीं पर रह रहा है, तो उसको ये अवेलेबल नहीं हो पाता है। अगर बुक खरीद भी लेता है तो उसको वो क्वेश्चन याद नहीं रहते हैं, उसको कोई चाहिए सामने से बोलने वाला जो उसको अवेलेबल हो नहीं पाता है, इसलिए मैं वो करूँगा। लेकिन आपको उसके लिए ये करना होगा कि आपको अपना एक ऑडियंस तैयार करना होगा, आपको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करना है, जो नीडी हैं उनको देना है ताकि उनको भी बेनिफिट हो और अल्टीमेटली आपका एक जो प्लेटफॉर्म है उसमें एक मेंबर्स भी बढ़े तो मुझे भी करने में अच्छा लगेगा, ठीक है। तो चलिए, आई होप कि आप इसको जितने लोगों को ज़रूरत है आप सबको शेयर करोगे। ओके देन, मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। Till then take care, bye bye.